मुझें आपको काउंटी फर्मूला के बारे में बताऊंगा बहुत ही खुब सुरत बहुत ही वंडरफुल फर्मूला है वंडरफुल थींग बहुत ही प्यारी चीज है यह difficulty level easy again मेरे हिसाब से easy है कई लोग कहते हैं कि इसे medium में डालना चाहिए लेकिन मेरा मानना है कि यह बहुत ही easy है आगे देखने से पहले मेरा खुद का कॉमर्सियल जिसे मैं बहुत पसंद करता हूं जी हां जो हम यह work करेंगे यह excel work file available है हमारे website पर आप जाएंगे हमारे website www.priorenginecomputer.weblin.com आप जब इस website पर विजिट करेंगे तो एक excel training files के नम से एक वनी होगी है उस पर जाके हमारे training के सभी files को आप download कर सकते हैं और download करके आप अपने computer system पर इसको practice कर सकते हैं चुकि my aim is dead की सभी लोग excel सीख वाएं देखी excel एक ऐसी चीज है जो कि बहुत मदद कर सकती है अगर हम इसको अच्छे से समझे it is only as good as the programmer कोसिस करें जितना ज्यादा practice हो सके जितनी ज्यादा variations हो सके वो ले क्या है अपने work में ठीक है तो चलिए ग्यान बहुत ज्यादा बढ़ गया तो अब हम अपनी formula की तरफ आते हैं कि basically यह formula क्या है काउंटी फर्मूला हमको help करता है कोई एक रेंज में कुछ चीज को count करने के लिए based on criteria यहां पर दिखिए मैंने एक basic सी attendance व्हाँ है जिसे मैंने कुछ लोह के नाम लिक्क हुए है और यहां पर डेट लिखिए हुए अब मैं यह देखना चाहता हूं जैसे मैंने कुछ नाम लेक्त रखें सबसे पहले मिने नहीं जेली क्रक्ण अंज कि तक है एस है लोग का नाम लिकाखास में लेखर आधा मधी है कुपली आदा भी है तौई आधे छी है वहाँ यह इस ले चीज़ बहुत इंटेस्टिन यहां पर अप देख सकते हैं पर नितीस और लालू का नाम भी ख़़ाऊं यहां पॉरे महीने का निखालना होता है कि पूरे महीने में तो हमारे कमपनी में कितने लोग नहीं आए इस इसको देखने के लिए basically हम counting formula के use करते हैं ठीक है अब यसे मैंने एक अप्रेल से लेकर 15 अप्रेल तक का मैंने यहाँ पर data बनाया हुआ ठीक है और इस data में हम लोग निकालने की कोशित करेंगे कि एक अप्रेल को कितने लोग फर्जेंट थे और एक अप्रेल को कितने लोग अप्सेंट थे ठीक है तो basically formula यूज करने के दू तरीके हैं पहला syntax के माध्यम से दूसरा formula type में जाकर insert function में जाकर यहाँ प्रमूला टाइप करते हैं यूब पर जाते हैं और उसका criteria को आप set करते हैं ठीक है सबसे पहले हम लोग syntax के माध्यम से इसको निकालने की process करेंगे मेरा सबसे फेवरेट तरीक तरीका है इस उकल टू काउंट इफ ठीक है count if देंगे excel 2007 and above में यह facility है कि जैसे ही आपको फर्मूला लिखते हैं तो उससे लेटर जो फर्मूले होते हैं वह आपके सामने में आ जाते हैं तो बहुत खूपसुरत चीज़ है अच्छा यह जैसे मैंने count if लिखने के बाद में जैसे यह क्या रहा है इसको पढ़त है count the number of sales within a range that meet the given condition ठीक है इसका मतलब यह हुआ कि एक range के अंदर उन sales को count करता है जो की condition को meet करते हैं ध्यान रहें कि यह फर्मूला नुमेरिक और अलफाबेट्स दोनों में काम कर सकते हैं ठीक है आप हम क्या करेंगे की पीडूर से टैप को प्रेस करेंगे बहुत ध्यान से सुनएगा किसे कैसे कर रहा हूं कैसे बोल रहा हुआ है मैं कीबोर्ट से टैप को प्रेस कर रहा हूं तो count if जो फर्मूला है हमारा इसकी नहीं देना है आपको इस्थ एक अप्रिल का देना है जो कि आपने 1 अप्रिल का निकांगो फूरे का नहीं निकांगो, है या रेंज क्या होता है रेंज जैसे मैंने सिखाये था कि रेंज इस और रेंज इसुअ और वसले फूर्वुक वार्श को देगत 不ट यहां रेंजित आपप स्लेक्ट होगे पिसलेक्ट होने के बार मने कि रborg तो क्या दबाना है आपको कॉम दबाना में बोओ ध्यान से देखेंगे गहां इसके हमें तो क्राइटी आप तो हम क्या करते हैं चुकि हमें अभी क्या करना है count of p यानि की present logo का यहां पर हमें result निकाल नहीं चुकि है और a4 of send तो अभी हम क्या निकाल रहे है present निकाल रहे है तो चुकि जो चीज एक्सल पर print करवानी होती है उसके लिए हम लोग semi column का use करते है सेमि कोनों कैसे आएगा सेफ्ट दवा के आप सेभाल कोई ठीक है और की पर की लिखेंगे फिसे सेभी कोई को बंद करेंगी और बंद करने के बाद में आपको क्या करना है अन। आपको खरण न сильно के रियर्च презzur करण के और इसे कि फोक ह expert कि बास्द ने के बाद में मैंने आ औ उसके हम क्या करेंगे याद है आप लोगे है ठीक है याद नहीं है लिए मैं सुखा दोता हूँ गांट्रोल और एंटर को प्रेस करेंगे हमारा रिजर्ट आ जाएगा और उसी चेल में हम खड़ जा सकते हैं ठीक है अब हम इसको मैनुवली करके देखते हैं कि एक्चुल में यह दिजर्ट हमारा सही है या गलत है चलिए काउंटर के देखते हैं 1P 2P 3P 4P 5P 6P यानिके 6 बार पी आगा अगर 6 बार कोई पीले तो उसका तो हालत खराब हुजाएगा ठीक है यह हमारा 6 दिजर्ट आ लिए अब इसी काम को हम लों करते हैं फर्मुला टैब में जाकर इ यहां पर हम लों टाइब करते हैं काउंट इफ काउंट इफ काउंट इफ लिखा और गो पर क्लिक किया जैसे मैंने काउंट इफ लिखा और गो पर क्लिक किया काउंट इफ से लेटर जो फर्मुले है यह आपके सामने में आगे उस फर्मुले मैंने इसमें से बता दिये है Count a ַच इफ बता रहा हूं count ifs यह सारी है आपको आगे आने वाले दिटोल में आपको बताता रहों ठीक है Count if लिखा OK क्या लिखाएगे Range Range मेंने क्या बताया था आपको Range is collection of sales आपको क्या करना है यहां से लेकर यहां तक आपको तो यहां पर क्या है कि आपको सेमी कॉलम देने की जरूबत नहीं है आप क्या करेंगे एक को टाइप कर देने ठीक है अच्छा यहां पर एक ध्यान देने वाली है कि यहां पर caps lock और होने की कोई जरूरत नहीं है आप सोचते ही होंगे कि यहां पर जो है इन दी फॉर्म आप नंबर एक्प्रेशन और टेक्स टैटिफाइंस इसेल को हम काउंट करना चाहते हैं उसकी कंडिशन हम यहां पर देते हैं ठीक है कि आपको करना किया तो मैंने रेंज दे दिया क्रैटेरिया दिया और फाइनली ओके किया यह देखिए हमारा नाइन अगया अब इसको काउंट करके देखते हैं वन टू थ्री फॉर फाइट सेवन एट नाइन ठीक है यह आपका नाइन और फर्मूला मैंने दो तरीके से निकाल के बताए आपको एक सिंटेक्स के मार्द हम से और दूसरा इंसर्ट फंक्शन में गया है और यहां पर मैंने टाइप किया था ठीक है चुकि और यहां पर लगा हुगा है अच्छा अब हम क्या करते हैं कि इसको निकालना चाहते हैं तो एक चीज़ मैंने आपको पहले वाले ट्रॉली में बताई थी कि जब आप एक्स किया कोपी किया और यहां पर जाएंगे हमने फेस्ट कर ठीक है एक तरीका तो यह हो गया दूसरा तरीका आप यहां पर जाएंगे ठीक है और यहां पर जाने के बाद में जो पोडर सा बना हुआ रहा है इसके कॉर्णर के डॉट सा भी बना हुआ रहा है बहुत धान से दि यहाँ मैं पर लेकुण जा रहा हूं प्लस ब्लैक वाल बन दिः मैं अब हम क्या करेंगे इसको फट्थ पर कर देंगे अगया की तरफ कर देंगा हमसेत आ आखर से इसको भी हम क्या करेंगे लिएक के अब अगर तब कर देंगे क्वें कुछी तरह से आप पूरे सीट में आप इसको कोट्यों पेस्ट कर सकते हैं अच्छा यह तो मैंने बताया कि जब कभी भी आप अब यहां पर मैं इसको एफटू दबाकर इसको इडिट मोड में ला रहा हूं यहां पर मैंने क्या लिखा था सेमी कॉलम पी और सेमी कॉलम को क्लोज किया ब्रैकर को क्लोज किया यह तो मैंने खुझ से इन्पूट किया था लेकिन मैं यह चाह रहा हूं कि बीना इन्पूट किये हुए मैं यहाँ पर लिख दूँ पी और नीचे लिख दूँ ए इनकी जैसे मैं पी और ए लिखा तो क्या करें कि वैलू को आटोमेटिक फाइंड करें अब हम यहाँ पर निकालते हैं इसी फर्मिले के द्वारा ठीक है इच उकल टू काउंटिफ कि अधिया टेप दवाया किबोड आइंट से और एन होके मैंने यहां से लेकर यहां तक मैंने इस्कों रहाइंज दिया अ और आपको सेमी कोलम देने की जरूबत नहीं ठीक है आप क्या करेंगे जस्ट आप पी पर क्लिक करदेंगे यह क्या करेगा उस सेल को को एक हिए यानिकी सेल क्या है और बी 25 बी कॉलम का 25 बीड इसमें क्या है हमारा इनकी यह P को फार्इब आपको नहीं कुछ करने के जरूबत आपको डिर्ट का ब्राइकर को क्लोज करना है और एंटर देना यह देखें कांट करकें तो आप दो थ्री इसी को अब हम क्या करते हैं इसके माध्यम से करते हैं काउंटि काउंटिफ रिखा गोपे क्लिक किया कोपे किया रेंज पूछ रहा है अब हम रेंज यहां से लेकर यहां तक देते हैं ठीक है क्राइटेरिय क्या चाहते हैं तो मैंने एक को स्लेट किया यानिकि भी है 26 को मैंने सेट किया और ओके एदिश्याप कर देंटा आगे लिए आपका एंसर आगया यानिकि यह फर्मूल है मेरा सही है अच्छा एक चीज़ और मैं बता रहा हूं आपको इसको हम क्या करते हैं आप तो कि यह चीज यह मैं आपको बताना चाहरा हुआ लेकि जब मैंने इसको कोपी पेस्ट किया तो क्या कर दिया वैलू हमारी गलत बता रहे ठीक है तो यह सही कैसे होगा यह बहुत ही मपोटेंट्य बतारों मैं आपको थ्यान से इसको सुनोआ है यह क्यों नहीं आया कि अच्छा में इसको देखते हैं इसने क्या किया कि ये लीडिट 25 को स्लेक करने के पज़ाएं इसने सी 25 को यहां देख रहा हम जो कि यह क्या कर दिया सी 24 जैसे जिसे हम लोग आगे बढ़ते गये एक एक से लिए आगे बढ़ता से लगे ठीक है यह कारण तो इसका अच्छा दूसरे वाले में देखते हैं इसने देखिए पहले यहां पर आ रहा था अब यहां पर यानि कि एक एक से लिए आगे बढ़ता से लगए तो हम क्या करें कि यह आगे ना बढ़े इसी को फाइंड करें चीक है उसका मैं तरीका आपको बता रहा ह हम क्या करते हैं इडिट मोड में लाते हैं इसको सी 25 को क्या करते हैं स्लेक करते हैं लेकिन एक चीज और है यह चुकि आपका ब्रेक किया हुआ हुआ है इसमें आप काम नहीं करेंगे ठीक है आप काम करेंगे इसमें चुकि इसको जब आप फिक्स करेंगे तबी तो रिजल करने से क्या होता है कि आपका जो यह सेल है यह लॉक होने से यह फाइदा होता है कि यह आगे की तरफ नहीं करता है ठीक है अब इसको प्रजेंट वाले को काउंट करके देख लेते हैं वान तू थ्री फॉर फाइव शिक्स सेफ अब हमारा रहे है उसी ताह से इसमें भी हम लोग क्या करेंगे डीट्वेंट इसक्स को एफ कीबोर से एफ फॉर्दबाग करेंगे और जब हम ड्रैक करेंगे इसके बा तो यह चीजी समझ में आगे लोगो अच्छा एक चीज और मैं आपको बता दे रहा हूं जैसे यह तो पर्डे का निकाला कि अलग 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 देट को कितने लोग परजेंट है कितने लोग अपसेंट है अब हमें सिर्फ यह मोधी जी जो है इनके पूरे महीने का रिजर् परजेंट थे और कितने लोग अपसेंट थे ठीक है तो उसके लिए हम क्या करते हैं इसको हम लोग कोपी पेस्ट कर लेते हैं अगोपी पेस्ट ठीके और यहां पर हम पर लिख लेते है कि present और यहां पर absent यहां पर present निकालेंगे और यहां पर present सबसे पहले निकालते है present present कैसे निकालेंगे Is=" Yak alt कांटिफ कीबोर से टैब दबाया रेंज यहां से लेकर यहां तक मैंने स्लैप किया ठीक है कॉमा सेमी कॉलम किसको फाइंड करना है पहले पर जेंड को फाइंड करना है सेमी कॉलम बंद बंद एंटर उसी तरह से आप सेंट निकालेंगे कि इस उक्वल टू कांटिफ टैब दबाया रेंज यह रहा हमारा रेंज मोह ध्यान से देखिएगा कॉमा सेमी कॉलम क्या निकालना है अप सेंट को निकालना है सेमी कॉलम बंद ब्राइकेट क्लोज और एंटर जीरो जीरो कैसे आया भई देख लेते हैं ए इसमें तो हाई न अच्छी बात है और इनी काशा साथ रंजन जी पर भी पड़ा है यह बहुत कम अप सेंट है ठीक है सबस्यादा आप सेंट समय कि कि इन आपको समझ में आगे कि कि एक आदमी का आप को रिजर्ट निकालना है पूरे महीने का कि कितने दिन फर्जहन थे इसमें तो आप उसको कैसे नहीं के ठीक है तो फिर से मैं आपको एक बार बता दूं कि हमारे website को जाना वाले फाइल को डाउन लोड करना न ना भूले को डाउन लोड करें गे आप उसको प्रेइन क says करेंगे तो उमीद है कि आप आप ये चीज इस समझ में आई होगी ठीक है तो आप हमें अपनी राय देते रहेगा बताते रहेगा कि हमारी ठीक है तो इस यूर एक्सेट फ्रेंड्स शाइनिग अप अदर डे वटरफुल डे आहेड़।